जय हिंद दोस्तों, आप सभी का स्वागत है मेरे YouTube channel Abhyas online class में। मैं हूं कृष्णा दोस्तों, और आज हम फिर से लेकर आया हूं वस्तुनिष्ठ जो प्रश्न का सीरीज है उसका। तो दोस्तों हम आज फिर से पढ़ेंगे प्राचीन भारत के इतिहास के बारे में। दोस्तों ये पार्ट फाइव है, हमने part one, part two, part three और पार्ट फोर पढ़ चुका है, वो पिछला वीडियो आप देख सकते हो। दोस्तों इसका अगला सीरीज मैं लाता रहूँगा। तो दोस्तों चलिए स्टार्ट करते हैं हमारा ये आज का वीडियो। तो दोस्तों मेरे चैनल पर आप आज तक आप नए हो तो मेरे चैनल पर रेड बटन पर क्लिक करके चैनल को सब्सक्राइब करें और Notification बेल को भी ऑन करें ताकि मेरे द्वारा अपलोड किया गया वीडियो आप तुरंत ही वॉच कर सकोगे। तो, तो चलिए स्टार्ट करते हैं हमारा ये आज का वीडियो।
रेड बटन पर क्लिक करके मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और साथ ही साथ Notification बेल को भी ऑन कर लें मेरे वीडियो सबसे पहले देखने।
दोस्तों इस वीडियो का पहला क्वेश्चन और इस वीडियो सीरीज़ का जो है इक्यासीवां नंबर का ये क्वेश्चन है। तो क्वेश्चन है, बुद्ध को ज्ञान की प्राप्ति कहाँ हुई थी? तो दोस्तों ये बुद्ध को जो ज्ञान की प्राप्ति हुई है उसको ये जो हुई है वो कहाँ हुआ है? बोध गया में हो गया है। तो इसका क्या हो जाएगा, पहला जो ऑप्शन है वो क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा। अगला प्रश्न देख लेते हैं, प्रश्न नंबर दूसरा। प्रश्न नंबर दूसरा क्या है, महावीर ने जैन धर्म के सिद्धांतों में से कौन सा सिद्धांत जोड़ा है? तो कौन सा सिद्धांत जोड़ा है दोस्तों, वो क्या है, ब्रह्मचर्य जो है सिद्धांत को जोड़ा हुआ है। तो दोस्तों इस ये जो है महावीर जब आए थे तो उन्होंने जैन धर्म क्या था, जो ब्रह्मचर्य है वो उस सिद्धांत में नहीं जुड़ा हुआ था। तो उसमें क्या था, अहिंसा, अस्तेय और अपरिग्रह जो था वो पहले से जुड़ा हुआ था। लेकिन क्या हुआ, ये ब्रह्मचर्य को महावीर के आने के बाद उन्होंने ये जोड़ा है। तो अगला प्रश्न देख लेते हैं। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा सिद्धांत उपनिषद से संबंधित नहीं है? तो उपनिषद जो संबंधित नहीं है वो क्या है, जो है दुख सिद्धांत। दोस्तों जो उपनिषद में क्या है, दुख का जो सिद्धांत है वो उपनिषद से संबंधित नहीं है। अगला प्रश्न देख लेते हैं, प्रश्न नंबर है चौरासी। वैदिक काल में रत्नीन में के विषय में कौन सा कथन सही नहीं है? तो दोस्तों रत्नीन के विषय में जो है वे राजकीय कर्मचारी नहीं थे। तो क्या हो जाएगा, इसका पहला ऑप्शन जो है सही हो जाएगा। दोस्तों वे राजकीय कर्मचारी नहीं थे। जो रत्नीन थे वो क्या थे, वे आरोग्य व्यक्ति थे, मतलब वो चिकित्सा में ध्यान देते थे, लोगों की चिकित्सा के माध्यम से उसकी सेवा करते थे। वे राजकीय सेवा में रत्न कुलीन थे, मतलब पूरी तरह से राजकीय सेवा में अपना पूरी तरह से योगदान देते थे। और क्या थे, वे जो रथ थे रत्न धारण करना पसंद करते थे। तो दोस्तों वो रत्न धारण करना उनको अच्छा लगता था। मैं तो किसकी बात कर रहा हूँ, रत्नीन की बात कर रहा हूँ। वे क्या थे, राजकीय कर्मचारी नहीं थे। वे केवल क्या करते थे, राज्य में अपना सेवा देते थे, वो भी स्वास्थ्य से संबंधित, आरोग्य से संबंधित। अगला प्रश्न देख लेते हैं, वेदों तथा उपवेदों में जो है कुल संख्या कितनी है? दोस्तों यहाँ पास वेदों और उपवेद की संख्या कुल कितनी है उसको पूछा गया। तो इस क्वेश्चन को समझना पड़ेगा कि वेद कितने हैं, चार हैं, और उपवेद भी कितने हैं, चार है। तो कुल पूछा गया तो क्या करेंगे, दोनों को जोड़ देंगे तो क्या हो जाएगा, जब दोनों को जोड़ेंगे तो क्या हो जाएगा, वो आठ हो जाएगा। तो इस तरह जो है वेद और उपवेद मिला के कितना हो गया, कुल आठ संख्या होगा। तो क्या हो जाएगा इसका ए ऑप्शन जो है सही है। तो अगला प्रश्न देख लेते हैं, प्रश्न नंबर है 86, मध्य प्रदेश में हड़प्पा के समकालीन सभ्यता किस नदी के किनारे जो है विकसित हुई है? तो दोस्तों जो हड़प्पा सभ्यता है उस समय जो विकसित हुआ है वो क्या है, नर्मदा नदी के किनारे हुआ है। तो इसका क्या हो जाएगा, चौथा ऑप्शन सही है। तो दोस्तों इसमें दिया है क्षिप्रा, तो क्षिप्रा नदी कौन से कौन से शहर के किनारे बसा हुआ है, ये क्वेश्चन बहुत बार पूछा जा चुका है। ये अधिकतर मध्य प्रदेश वाला क्वेश्चन में पूछा जाता है। तो मध्य प्रदेश जो है, जो क्षिप्रा नदी है वो क्या है, उज्जैन नदी के किन, उज्जैन शहर के किनारे ये बसा हुआ है। तो ये क्वेश्चन को घुमा देता है कि उज्जैन नदी के किनारे, सॉरी उज्जैन के नगर के जो है कौन से नदी के किनारे बसा हुआ है, तो क्या हो जाएगा, वो क्षिप्रा हो जाएगा। तो ये देखते हैं अगला प्रश्न। अगला प्रश्न है, इनमें से किसमें प्रसिद्ध गायत्री मंत्र जो है सूर्य देवी गायत्री को संबोधित किया है? तो क्या हो जाएगा इसका जो सही उत्तर है वो क्या है, तीसरा। ऋग्वेद जो संहिता है उसमें क्या हुआ है, जो गायत्री मंत्र है वो सूर्य देव गायत्री को संबोधित करता है। अगला प्रश्न देख लेते हैं, प्रश्न नंबर है 88, उत्तर वैदिक काल में जीवन के चार चरणों अर्थात आश्रम में कौन सा सुप्रतिष्ठित जो है नहीं था? तो दोस्तों उनमें से जो चार जो आश्रम है उसमें सुप्रतिष्ठित नहीं था वो कौन सा है दोस्तों, जो है सुप्रतिष्ठित वो क्या है, संन्यास आश्रम। आप पढ़े ही होंगे जो आश्रम है क्या है, क्या है इसमें है आपका दिया हुआ है जो चार आप जो आश्रम जो है उसमें तो पहला क्या था ब्रह्मचर्य, उसके बाद क्या है गृहस्थ आश्रम, उसके बाद क्या है वानप्रस्थ आश्रम, उसके बाद संन्यास आश्रम। तो दोस्तों इस तरह आप चारों आश्रम के बारे में जानते ही होंगे। अगला प्रश्न देख लेते हैं। अगला प्रश्न है जो है गार्गी संहिता में किस विदेशी आक्रमण का उल्लेख है? तो दोस्तों जो गार्गी संहिता है उसमें जो उल्लेख हुआ है वो क्या है, यवन आक्रमण। तो क्या हो जाएगा इसका बी ऑप्शन सही होगा। यवन आक्रमण जो है गार्गी संहिता में इसके पूरी तरह से संक्षिप्त वर्णन है, किसके बीच लड़ा गया था और इसमें कितने लोगों ने अपनी प्राण की न्यौछावर किए हो। तो अगला प्रश्न देख लेते हैं, प्रश्न नंबर है 90। तो क्या हो जाएगा इसमें दिया है संगम साहित्य की भाषा कौन सी है? जो संगम जो साहित्य है उसकी भाषा कौन सी है? तो वो दोस्तों वो जो है वो तमिल भाषा में दिया हुआ है। तो क्या हो जाएगा उसका ए ऑप्शन सही है। तो अगला प्रश्न जो है देख लेते हैं दोस्तों। अगला प्रश्न है, प्रश्न नंबर है इक्यानवे, हड़प्पा में पाया जाने वाला अन्नागार कहाँ स्थित है? तो दोस्तों अन्नागार जो है हड़प्पा में जो पाया जाने वाला है वो कहाँ है? जो है नदी तट पर स्थित है। दोस्तों ऑप्शन में दिया हुआ है नदी तट पर स्थित है। तो क्या हो जाएगा इसका सी ऑप्शन सही होगा। इसमें जो समुद्र तट पर और ज़मीन तट पर और झील तट पर, क्योंकि ये सब क्या है गलत, क्योंकि जो हड़प्पा बसा हुआ था वो कहाँ बसा हुआ था, सिंधु नदी के किनारे। इसी कारण क्या कहा जाता है, इसे इंडस वैली के नाम से कहा जाता है। तो क्या हो जाएगा इसका सी ऑप्शन जो है सही होगा। अगला प्रश्न देख लेते हैं। अगला प्रश्न है हर्षचरित जो है वो इन, उसको किसने लिखा था? तो दोस्तों ये क्वेश्चन कई बार आ चुका है कि जो हर्षचरित है उसके रचयिता कौन है? तो दोस्तों उसके जो रचयिता है वो कौन है, बाणभट्ट। तो इसका क्या हो जाएगा, डी ऑप्शन सही हो जाएगा। अगला प्रश्न है प्रश्न नंबर 93, प्राचीन संगत ग्रंथ जो था तोलकप्पियम का संबंध किससे है? तो तोलकप्पियम का जो संबंध है वो जो संबंध है वो किससे है? व्याकरण से संबंध है। दोस्तों जो तोलकप्पियम है वो एक प्रकार से क्या है? व्याकरण है, ना कि वो क्या थे? नाटक, महाकाव्य, जातक कथा, इनमें से कुछ भी नहीं थे। वे क्या थे? एक व्याकरण थे। अगला प्रश्न देख लेते हैं, प्रश्न नंबर है चौरानवे। जंगल की देवी जो है अरण्यानी का प्रथम उल्लेख कहाँ से मिलता है? तो सबसे प्रथम जो उल्लेख मिलता है दोस्तों ये मिलता है ऋग जो है साहित्य में, जो इसका सबसे प्रथम उल्लेख मिलता है। तो क्या हो जाएगा इसका ए ऑप्शन जो है सही हो जाएगा। अगला प्रश्न देख लेते हैं, प्रश्न नंबर है पंचानवे। ऐसी मान्यता है कि जैनों के मूल आगमन में थे, तो जैनों के जो मूल अंग जो थे वो कितने थे? तो दोस्तों उसके जो मूल अंग जो थे वो क्या थे? बारह अंग थे। तो क्या हो जाएगा इसका डी ऑप्शन जो है सही हो जाएगा। अगला प्रश्न देख लेते हैं, सिंधु घाटी सभ्यता का चौथा महत्वपूर्ण नगर जो गुजरात से खंभात की खाड़ी, खंभात की खाड़ी के साथ क्या है जो है भोगवा नदी के तट पर स्थित है। भोगवा नदी के तट पर स्थित है तो कौन, तो के दोस्तों वो कौन सी जगह है? तो आप और वो क्या है चौथे नंबर पर खोजे जाने वाला महत्वपूर्ण शहर है। तो दोस्तों वो जो शहर है वो क्या है? लोथल। तो क्या हो जाएगा? लोथल जो है वो खोजा हुआ महत्वपूर्ण जो चौथी जगह है। तो क्या हो जाएगा इसका बी ऑप्शन जो है सही हो जाएगा। अगला प्रश्न देख लेते हैं, प्रश्न नंबर है संतानवे। वैदिक काल में मानव जीवन को चार भागों में बांटा गया था, यह तो उन भागों को आश्रम कहा जाता था। उनमें से मुख्य स्थान क्या है? जहाँ बस बांटा गया था उसका जो चारों में से क्या है मुख्य जो स्थान है वो कौन सा है? तो दोस्तों जो उसमें जो मुख्य स्थान है वो क्या है? ब्रह्मचर्य को दिया गया है। तो ब्रह्मचर्य क्या हो जाएगा इसका सही आंसर हो जाएगा। बी ऑप्शन क्या हो जाएगा सही। आपको याद रखना ब्रह्मचर्य क्या है सबसे मुख्य स्थान माना गया है। अगला प्रश्न देख लेते हैं, प्रश्न नंबर है 98। निम्न में से कौन सा राजा जो है प्रायः जनता के संपर्क में रहता था? तो ऐसे नीचे चार ऑप्शन दिया हुआ है दोस्तों, ये भी क्या है सभी मौर्य वंश से संबंधित है। तो इसमें से कौन सा राजा है जो जन के संपर्क में सबसे ज़्यादा रहता था? तो वो राजा है कौन है आपका सम्राट अशोक। तो सम्राट अशोक क्या होते थे? जनसंपर्क में सबसे ज़्यादा रहा करते थे। तो क्या हो जाएगा इसका जो बी ऑप्शन है वो क्या हो जाएगा सही हो जाएगा। अगला प्रश्न देख लेते हैं, प्रश्न नंबर 99। भारत के किस युद्ध के बाद हमेशा के लिए मुस्लिम सत्ता स्थापित हो गई? तो ऐसा कौन सा युद्ध हुआ इसके बाद क्या हुआ ये मुस्लिम पूरी तरह से भारत में स्थापित हो गए? तो दोस्तों इसका क्या हो जाएगा तराइन का द्वितीय युद्ध। तराइन का जब युद्ध हुआ आपके उसके बारे में जानते हो, तराइन का प्रथम युद्ध, द्वितीय युद्ध किसके किसके बीच लड़ा गया था जो और कब लड़ा गया था। तो क्या हो जाएगा ये तराइन के द्वितीय युद्ध के कारण ही क्या हुआ ये सत्ता में आए थे। तो अब देख लेते हैं अगला प्रश्न, प्रश्न नंबर है सौवा और इस वीडियो का अंतिम क्वेश्चन। दोस्तों महावीर स्वामी का बाल्यकाल का नाम क्या था? तो दोस्तों जो महावीर स्वामी थे उसके बचपन का नाम क्या था? तो उसके बचपन का जो नाम था वो था वर्धमान था। तो क्या हो जाएगा वर्धमान उसके बचपन का नाम है। तो क्या हो जाएगा इसका सी ऑप्शन जो है सही हो जाएगा। तो दोस्तों इस तरह हम लोग इस वीडियो में 20 क्वेश्चन को कवर कर चुके हैं। तो ये आई होप ये वीडियो आपको अच्छा लगा हो। अच्छा लगा हो तो लाइक ज़रूर करें और साथ ही साथ इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों को ज़्यादा से ज़्यादा Whatsapp Facebook के माध्यम से उसे शेयर करें। और साथ ही साथ मेरे इस वीडियो के बारे में कुछ भी कहना है तो नीचे कमेंट बॉक्स में ज़रूर कमेंट करें। और साथ ही साथ दोस्तों मेरे चैनल पर आप नए हो तो मेरे चैनल पर सब्सक्राइब बटन पर क्लिक करेंगे, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लो और Notification बेल को भी ऑन कर ले ताकि मेरे द्वारा अपलोड किया गया वीडियो आप तुरंत ही वॉच कर सकेंगे। दोस्तों मेरे इस वीडियो को पूरा देखिए, उस कारण आपका बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you.